Hello everyone, welcome to my channel Academy. This is Himanshu. आज की इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं CSIR। जी हाँ, Central Drug Research इंस्टीट्यूट में वैकेंसी आई है जो कि लखनऊ में है। देखिए, ये वैकेंसी के रिगार्डिंग मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में बताया था कि जितने भी आपकी प्रोजेक्ट होते हैं ना, जैसे CSIR में चलते हैं, CDCO में चलते हैं, जितने भी प्रोजेक्ट होते हैं जो कि स्पॉन्सर प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट होते हैं, उन सब के लिए Project Associate की एक पोस्ट आती है। और ये जो एक्सपीरियंस है, जो स्टूडेंट बी फार्मा एम फार्मा करने के बाद रिसर्च में जाना चाहते हैं, उनके लिए ये बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। क्योंकि हम जब बी फार्म करते हैं, जब सोचते हैं कि सर मुझे तो रिसर्च में जाना है, तो जो स्टूडेंट रिसर्च में इंटरेस्टेड रखते हैं उनके लिए ये एक्सपीरियंस जो है वो बहुत ही बढ़िया होने वाला है। क्या वैकेंसी है फार्मेसी रिलेटेड, पूरी डिटेल में डिस्कस करेंगे। जैसे कि आप देख पा रहे हैं काफी सारे प्रोजेक्ट जो है वो यहाँ पे CSIR में आए हुए हैं। जी हाँ, देखिए Project Associate जिसमें कि फार्मेसी के candidate, MSc, MSc life science, ये सारे कैंडिडेट एलिजिबल हैं। बट फार्मेसी की अगर मैं बात करूं तो नंबर 17 पे आप देखेंगे Project Associate वन पोस्ट है M_Pharma इन फार्माकोलॉजी। जी हाँ, जो candidate M_Pharma इन फार्माकोलॉजी में किए हुए हैं उनके लिए ये प्रोजेक्ट के लिए एलिजिबिलिटी है। एक्सपीरियंस इन एनिमल वर्क, मतलब जो फार्माकोलॉजी में अगर एम फार्मा कर रहे हैं तो बाई, बाई डिफॉल्ट आपको जो है एनिमल के हैंडलिंग में तो एक्सपीरियंस होना ही चाहिए। अब यहाँ पे जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आती है उसको मैं ध्यान से बना-, बताना चाहूंगा आप लोगों को। यहाँ पे देखिए फर्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है thirty one thousand plus H R A, मतलब आपके रहने का और एक, इकतीस हजार रुपए आपको पर मंथ यहाँ पे मिलेंगे। किनको? जो कैंडिडेट जो है CSIR UGC NET clear है। अब कुछ स्टूडेंट बोलेंगे sir CSIR UGC NET क्या होता है, तो कुछ दिनों पहले ही हमने वीडियो बनाया था और इस वीडियो के एंड में इधर आपको एक वीडियो दिखेगा जिसमें कि ऐसा लिखा हुआ होगा कि जो स्टूडेंट रिसर्च में जाना चाहते हैं बी फार्म बाद, तो उनको नेट CSIR देना जरूरी है, क्योंकि यहाँ पे अगर कोई candidate NET CSIR clarify कर रखा है तो उसको यहाँ पे बेनिफिशियल मिलता है। देखिए नेट CSIR, CSIR जिसने क्लियर किया हुआ है, गेट क्लियर किया हुआ है, उनको 31,000 है, अदरवाइज जो है वो 25,000 है। मतलब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पच्चीस हजार plus H R A for others who don't fall under the, मतलब पॉइंट वन में जो नहीं आते। तो ये फायदा जो है वो आपको नेट CSIR दिलाती है। पूरी डिटेल में हम बात कर चुके हैं, इधर इस वीडियो में आपको एक वीडियो मिलेगा उसमें हमने डिटेल में बात कर चुका हूं मैं। नेक्स्ट हम बात देखिए, और मैं प्रोजेक्ट की बात करूं कि भाई प्रोजेक्ट किस रिगार्डिंग है, आपके इंटरेस्ट के हिसाब से है या नहीं, तो प्रोजेक्ट का टाइटल यहाँ पे दे रखा है immunomodulating function of neutral and nutraceutical health for wellness. ये यहाँ तक 31/3/2023 तक ये जो है प्रोजेक्ट चलने वाला है। एज जो है वो 35 ईयर। नेक्स्ट 18 नंबर पे हम बात कर रहे हैं Project Associate सेकंड, जिसमें कि M pharma with 2 year experience pharmaceutics जो है वो मस्ट कंपलसरी है, 35,000 प्लस एच आर ए है और ये इसका प्रोजेक्ट टाइटल है। इंडस्ट्रियल यहाँ पे, अ, अश्वगंधा के रिगार्डिंग ये जो प्रोजेक्ट है।
नेक्स्ट 19 नंबर पे मैं बात करूं JRF junior research fellow की पोस्ट जो है वो यहाँ पे आई हुई है। M_Pharma विथ गेट और जीपेट अगर पास है आप तो आप इसमें एलिजिबल हैं। Experience in area formulation development and pharmaceutical analysis में जिसको एक्सपीरियंस है वो यहाँ एलिजिबल है। 31,000 प्लस 16% जो है इसका एच आर है। 28 इसकी एज लिमिट है और study of clinical efficacy of herb leads of veterinary dermatology component, ये सारे एक्सपीरियंस जो है यहाँ पे है। नेक्स्ट हम बात करते हैं 20 नंबर पे, तो project associate same M pharma in pharmaceutical chemistry, experience in mass and fragmentation of HPLC, 31,000 plus HRA जो है वो दिया जाएगा। अगर नेट CSIR क्लियर है, नहीं है तो 25,000 जो है वो दिया जाएगा। Age limit 35 and CSIR phytopharmaceutical mission जो है फेज 2 जो है ये प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग ये वैकेंसी है। 31/3/2023 तक जो है इसकी वैकेंसी चलेगी। काफी सारी वैकेंसी है जिसमें कि फार्मेसी से रिगार्डिंग जो जो एलिजिबल थी उन सबको हमने डिस्कस किया। कैसा लगा आपको वीडियो जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। ऐसे informative pharmaceutical related news update, vacancy update, video lectures and many more. Keep watching, stay tuned.